हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं latest world news in Hindi. Bharat बनाम दक्षिण अफ्रीका, मिशन दक्षिण अफ्रीका, इस खास मदद से टीम विराट को मजबूत करेगा बीसीसीआई। श्रीलंका पर टेस्ट फतह के बाद आईसीसी रैंकिंग में भारतीय टीम को नंबर 1 पायदान पर बरकरार रखने के लिए कप्तान virat kohli, कोच रवि शास्त्री और बीसीसीआई हर वह बात कर रहे हैं जिससे टीम को फायदा हो सकता है। अब जबकि पहले टेस्ट से पहले भारतीय टीम को दक्षिण अफ्रीका के हालात में ढालने के लिए न के बराबर ही समय मिला है, तो बीसीसीआई भी अपनी ओर से हर रास्ता बनाने की कोशिश कर रहा है। इसी के तहत बोर्ड ने सोमवार को एक बड़ा फैसला लिया। इसी के तहत पहले तो टीम मैनेजमेंट के अनुरोध पर बीसीसीआई ने cricket दक्षिण अफ्रीका से 2 दिनी अभ्यास मैच को कैंसिल कराने का अनुरोध किया, जिसे दक्षिण अफ्रीका बोर्ड ने सहजता से मान भी लिया। हालांकि यह फैसला कितना फायदेमंद साबित होता है, यह देखने वाली बात होगी। लेकिन इसके अलावा भी बीसीसीआई ने भारतीय बल्लेबाजों को दक्षिण अफ्रीकी हालात में खुद को ढालने के लिए अतिरिक्त मदद मुहैया कराने का फैसला लिया है। इस खास तैयारी के तहत बीसीसीआई ने 4 युवा तेज गेंदबाजों को अलग से virat kohli एंड कंपनी के साथ दक्षिण अफ्रीका दौरे पर भेजने का फैसला लिया है। ये चारों युवा फिलहाल तीनों टेस्ट मैच के दौरान भारतीय टीम के साथ बने रहेंगे और बल्लेबाजों को नेट अभ्यास कराएंगे। बता दें कि ये चारों युवा तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज, आवेश खान, नवदीप सैनी और बासिल थम्पी हैं। वास्तव में यह सराहनीय फैसला है। न केवल इससे टीम इंडिया के नियमित तेज गेंदबाजों को अच्छा आराम मिलेगा, बल्कि बल्लेबाजों के फायदे के साथ ही यह अनुभव भविष्य में इन युवा तेज गेंदबाजों के भी बहुत ही ज्यादा काम आएगा।